नमस्कार दोस्तों, wealthsky के एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के बारे में, दोनों के चार्ट को अंडरस्टैंड करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे कल मार्केट कैसा बिहेव कर सकता है और जिस तरीके से निफ्टी में ब्रेकआउट आया है तो क्या निफ्टी पच्चीस हज़ार जाने के लिए तैयार है या फिर अभी टाइम लगेगा। और कल फिर निफ्टी और बैंक निफ्टी की एक्सपायरी होने वाली है, तो कहाँ पे होगी, किस लेवल पे होगी, वो भी हम यहाँ पे इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर सबसे पहले हम ग्लोबल फ्यूचर्स देखें तो ग्लोबल फ्यूचर्स जो हमें यहाँ पे दिख रहे हैं वो करंटली अगर आप देखोगे तो डाउ फ्यूचर करीब करीब आपका दो सौ पॉइंट ऊपर है और नैस्डैक फ्यूचर भी करीब नवासी पॉइंट ऊपर है और ये फ्यूचर्स पॉजिटिव हैं जबकि डोनाल्ड ट्रंप पे जो अटैक होने के बाद भी। तो एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, यहाँ पे थोड़ी सी अनसर्टेनिटी रह सकती है ग्लोबल मार्केट में, तो थोड़ा सा आपको हायर लेवल पे अलर्ट भी रहना है, ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। चलते हैं अपने मार्केट पे और एनालिसिस करते हैं अपने मार्केट की। तो सबसे पहले देखो निफ्टी का ऑप्शन चेन डाटा देखते हैं। निफ्टी का ऑप्शन चेन डाटा हमें क्लियरली इंडिकेट कर रहा है कि चौबीस हज़ार छः सौ आपके लिए एक इंपॉर्टेंट बेस बनता हुआ दिखाई दे रहा है। जब तक चौबीस हज़ार पाँच सौ के नीचे नहीं जाता निफ्टी तब तक पॉजिटिव है और आप पॉजिटिव साइड पे ज़्यादा अप्रोच रखिएगा, ये चीज़ आप क्लियरली ध्यान में रखिएगा क्योंकि काफ़ी दिन बाद इसने ब्रेकआउट दिया था और चौबीस पाँच सौ को कंटिन्यूसली होल्ड कर रहा है, ये चीज़ ध्यान में ज़रूर रखिएगा, ठीक है। क्योंकि फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन में भी क्लोजिंग जो आई थी वो चौबीस पाँच सौ की आई थी और आज भी चौबीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर की क्लोजिंग है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। और जिस तरीके से आपका पुट पे पुट राइटर्स बढ़ रहे हैं तो कहीं ना कहीं ये इंडिकेट करता है कि चौबीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर ही निफ्टी सस्टेन करता रहेगा, ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चार्ट पे चलते हैं तो चार्ट को अंडरस्टैंड करते हैं। फिफ्टी मिनट का टाइम फ्रेम लगा दिया है, ठीक है। तो ये आप यहाँ से इसने ब्रेकआउट दिया था, इसके ऊपर सस्टेन कर रहा है, तो अगर किसी भी एंगल से ये अगर चौबीस हज़ार चार सौ साठ या चौबीस हज़ार चार सौ पे मिलता है तो डेफिनेटली आपको एक बार बाय करके काम करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे ये पॉजिटिव मोमेंटम बना हुआ है, कंटिन्यू निफ्टी हाई पे हाई बना रहा है, तो ये मार्केट के लिए पॉजिटिव है और ये ब्रेकआउट एरिया है। तो अगर दोबारा रीटेस्ट करता है तो यहाँ से आपको एक बाइंग आती हुई दिखाई देगी, ये ध्यान में रखिएगा। और नीचे के लेवल पे आपको चौबीस हज़ार चार सौ और चौबीस हज़ार तीन सौ पचास परफेक्ट एरिया है बाइंग का, तो वहाँ पे आप ज़रूर बाय करके काम करिएगा। किसी भी रीज़न से अगर बहुत बड़ा गैप अप खुल जाता है, मान लो चौबीस हज़ार सात सौ पचास, चौबीस हज़ार आठ सौ पे खुल जाता है, तो फिर वहाँ पे बाय नहीं बनता है, क्योंकि वहाँ पे आपको प्राइस एक्शन का वेट करना पड़ेगा। पच्चीस हज़ार की तरफ बढ़ रहा है लेकिन साइडवेज भी जा सकता है, तो अगर आप ऑप्शन बाइंग करते हो तो आपको लॉस होने के चांसेस बहुत हाई होंगे और गैप क्रिएट करेगा तो मार्केट गैप फिलिंग के लिए थोड़ा बहुत नीचे भी आ सकता है, ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो अपने लेवल आने का वेट करिएगा, सबसे अच्छा लेवल यही है चौबीस हज़ार चार सौ पचास से लेकर चौबीस हज़ार चार सौ, अगर इस लेवल पे आता है तो डेफिनेटली आप बाय करके काम कर सकते हो, ठीक है। कल बैंक निफ्टी और फिन निफ्टी की एक्सपायरी है, इसको समझते हैं। तो देखो सिंपल सी चीज़ है, अगर फिफ्टी मिनट टाइम फ्रेम के हिसाब से हम बैंक निफ्टी को देखें तो बैंक निफ्टी क्या कर रहा है, सीधी सी चीज़ है, अगर हम बैंक निफ्टी को यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे तो बैंक निफ्टी का क्या है, अगर आप इस हाई से चाहो तो इस तरीके से ये मार्क कर लीजिए, ठीक है, क्योंकि ये रेजिस्टेंस एरिया है और नीचे जो सपोर्ट ले रहा है ये कंटिन्यू, ये यहाँ पे आपका फिफ्टी टू वन फिफ्टी से लेके fifty two zero five zero के आसपास ये कंटिन्यू सपोर्ट ले रहा है, क्योंकि जब जब ये इस लोअर एंड पे आता है एक शार्प बाइंग ऊपर देखने को मिलती है। तो अगर ये ऊपर की तरफ ब्रेकआउट देता है किसी भी रीज़न से, अगर ये आज के हाई के ऊपर निकलता है तो डेफिनेटली इसको एक बार बाय करके ज़रूर काम करिएगा और टारगेट थोड़ा सा बड़ा लेके चलिएगा, around fifty three one fifty के आसपास तक का टारगेट लेके चल सकते हो, क्योंकि ये गैप है, इतना बड़ा गैप है, ये इसको ये फिल कर सकता है, ये ध्यान में रखिएगा। और ये कंटिन्यू क्या है, अपने आप को होल्ड कर रहा है और नीचे से बाइंग के बाद अब ये होल्ड कर रहा है, तो हो सकता है कि ये ब्रेकआउट दे दे ऊपर की तरफ और बैंक निफ्टी भी आपका फिफ्टी थ्री थाउजेंड या लाइफ टाइम हाई की तरफ बढ़ सकता है, ठीक है। नेगेटिव यहाँ पे तभी है जब ये फिफ्टी टू थाउजेंड के नीचे ट्रेड करेगा, क्योंकि यहाँ कहीं भी ट्रेड करेगा कहीं से भी शार्प बाइंग आ जाएगी और ऊपर आ जाएगा, ये ध्यान में रखिएगा। जब तक ये फिफ्टी टू थाउजेंड के नीचे ट्रेड नहीं करता तब तक ये नेगेटिव नहीं है, जब तक फिफ्टी टू थाउजेंड के ऊपर ट्रेड कर रहा है तब तक ये कहीं से भी मार्केट रिवर्स कर सकता है बैंक निफ्टी, क्योंकि आज भी आप देख सकते हो नीचे आया इमीडिएटली बाइंग आई, फिर नीचे आया फिर इमीडिएटली बाइंग आई, फिर नीचे आया फिर इमीडिएटली बाइंग आई है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे क्या लोअर हैंड पे कंटिन्यूसली बाइंग आ रही है बैंक निफ्टी में, ये पॉइंट ध्यान में रखिएगा। अगर ये इसी रे, इसी रेंज को अगर प्ले आउट करता है तो फिफ्टी टू फाइव हंड्रेड सबसे बेस्ट लेवल है एक्सपायरी के लिए, जिसके आसपास ये क्लोज हुआ है। और ऊपर अगर ये निकलना स्टार्ट करता है, मान लीजिए fifty to six hundred के ऊपर निकलता है, तो डेफिनेटली ये फिर आप थोड़ा सा लॉन्ग साइड पे फोकस कर सकते हो। टारगेट आप फिफ्टी थ्री थाउजेंड का आप समझ के चल सकते हो और चाहो तो ऊपर फिफ्टी थ्री वन फिफ्टी तक का भी लेके चल सकते हो, ठीक है। अब सब कुछ डिपेंड करेगा बैंक निफ्टी पे। अगर बैंक निफ्टी कंसोलिडेशन करेगा तो फिर निफ्टी भी कंसोलिडेशन करेगा, तो फिर निफ्टी के लिए जो इंपॉर्टेंट लेवल है वो यही है आपका, जो कि आज का हाई है, ठीक है। अगर इसके ऊपर ये सस्टेन करता है, जो कि आज नहीं कर पाया था, अगर इसके ऊपर सस्टेन करता है तो फिर ये ऊपर आपको around fifty three nine hundred तक के टारगेट दिखा सकता है। ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। और नीचे के लेवल पे आपको क्या है, नीचे जब तक ये फिफ्टी थ्री सिक्स हंड्रेड के नीचे नहीं जाता या फिर आज के लो के नीचे नहीं जाता तब तक यहाँ पे सेलिंग का कोई व्यू नहीं है, क्योंकि यहाँ पे ये कंटिन्यूसली सपोर्ट ले रहा है, तो कहीं से भी दोबारा से बाइंग आ सकती है। ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो निफ्टी हो गया, बैंक निफ्टी हो गया और आपका फिर निफ्टी भी हो गया। कल के ट्रेडिंग सेशन में आपको इस तरीके से हेल्प कर सकते हैं। थोड़ा सा मार्केट वॉलेटाइल है, ऊपर कैंडल नीचे कैंडल, तो ये थोड़ा सा एनोइंग होता है, क्योंकि इसमें क्या है, प्रीमियम आप ज़्यादा देर होल्ड नहीं कर सकते। अगर आपकी डायरेक्शन में स्पाइक आया तो तो बहुत अच्छी बात है, आपको प्रॉफिट मिल सकता है, बट आपके अपोजिट गया तो फिर आपको लॉस भी बड़ा हो सकता है। ये पॉइंट आपको ध्यान में ज़रूर रखना है, ठीक है। और कल मैंने एक वीडियो पोस्ट किया था रिगार्डिंग the कि आपको बिटकॉइन फ्यूचर्स में काम करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ऑप्शंस में करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, वो वीडियो आप देख सकते हो। उसके वीडियो डालने के बाद बहुत सारे लोगों ने मेरे को मैसेज किया था कि आ, बहुत से लोग एग्री थे कि नहीं करना चाहिए, क्योंकि जिस तरीके से मैंने पॉइंट बताए थे कि ट्रेडिंग फ़ीस बहुत हाई है और प्लस जो आपका बिडिंग डिफरेंस है वो भी यहाँ पे रहता है। कुछ लोग ये भी वीडियो डाल रहे थे, मतलब वीडियो डाल नहीं रहे, मैसेज कर रहे थे कि आ, अगर कोई लॉस करता है वो अपना लॉस करेगा तो आपको क्या फ़र्क पड़ता है। हाँ, ये सही बात है कि अगर कोई क्रिप्टो में आके लॉस करेगा, प्रॉफिट करेगा, वो अपना करेगा, ठीक है ना, मेरे को कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। बट मेरा काम था कि एक बार आपको अपडेट किया जाए, जो एक छोटी सी चीज़ें होती हैं, ट्रेडिंग फ़ीस, बिडिंग डिफरेंस, ये बहुत इंपॉर्टेंट रहती है इंट्राडे ट्रेडिंग में। अगर आप अपनी ट्रेडिंग फ़ीस, Brokerage को कंट्रोल नहीं कर पाते हो तो आप कभी ज़िंदगी में प्रॉफिटेबल नहीं हो पाओगे, ये ध्यान में ज़रूर रखिएगा, ठीक है। तो बाकी वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो डेफिनेटली इसको लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।